कसौर्टी इस दिंदगी की को समझ में आ रहा है एक्चुली इस पूरे कैरेक्टर में एक अनुपम ही ऐसे हैं जो हर समय चाहते हैं कि प्रेना और राग एक हो जाएं भले ही वो नीवी के पती हैं भले ही वो मोहिनी के दामाद हैं लेकिन फिर भी उनकी सोच इन दोनों से बहुत अलग है वो मिस्टर मु कि दोक्टर में मना किया है अनुपम के दिमाग पर जो डालने का अगर अनुपम ऐसा करेंगा तो तो उसकी चाहिए तो तबित खराप हुल सकती है नम्हें पता पाएंगे पर कहीं नटहीं अनुपम इस बात का विल्ट को लिद गा कि यह सब कुछ तुमसे जुड़ा है ऐ बहुत अजीब तरीके से हसास हो रहा है अनुपम यह सारे हिंट अनुराग को देगा और अब अनुराग यह सारी चीजों के लिए बात करेगा खुद प्रेणा से वो उस सपने के बारे में प्रेणा से पुछेगा कि उसे ऐसा सपना क्यों आया है जैसे ही अनुपम से अनुराग इस बात को शेयर करता है कि उसे प्रेणा के लिए फील होने लगा है सोनालिका ये बास सुन लेगी एक्चुली शिवानी ये बास सुनेगी और वो सोनालिका को पता देगी कि तुमारा पती, सो कॉल पती, जिससे तुम पती जबरजस्ती बना रही हो वो अपनी असली पत्नी के लिए फील करने लगा है सुनालिका एक बार फिर से टेंशन में आ जाएगी उसे पता है एक तो अनुपम उसे पसंद नहीं करते वो अनुपम प्रेणा का साथ बहुत जादा देते हैं उन्हें प्रेणा बहुत पसंदे ऐसे मुसे ये टेंशन होगी कि कहीं अनुपम भी अनुराख को वो पुरानी चीज़े याद दिलाने की कोशिश न करें कहीं उसका पिछला दो साल याद ना आ जाए सोनालिका के किये कराय पर पानी न फिर जाए हमने आपको बताया था अनुपम को एक बार सोनालिका पर भी शक हुआ था उन्हें लगा था कि सोनालिका अच्छी है पर कोई इंसान इतना अच्छा कैसे हो सकता है अभी तक किसी को ये नहीं पता है कि ये सोनालिका नहीं कमोलिका है और वहीं अनुपम इस बात के तह तक भी जाने की कोशिश करेंगे जब अनुपम को इस बात का पता चलेगा कि ये सारी शादी का ड्रामा सोनालिका ने करवाया है अनुपम को यहाँ पर शक होगा सोनालिका पर यसे हम आपको बता गए, जब अनुराग अनुपम से बाते शेयर करेगा, अनुपम उसे हिंट देगे, अब क्या अनुपम की उस हिंट को समझ पाएगा, कि वो क्यों फील करता है प्रेहिना के लिए, क्या रिष्टा है उसका और प्रेहिना का, यह सारे ट्विस्ट, यह सारे अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, बिल्कुल मत बूले, तिल देन टेक क्या, बाई बाई